बाई, मुझे ना ब्रॉक्लेसलर जैसा बनना है क्या? क्या? हाँ भई, मैं भी जीम जाओंगा, बॉडी बनाओंगा अबे, ब्रॉक्लेसलर नहीं हिरो अलूम बना कर छोड़ेंगे इंडियन जीम वाले तुझे जीम जाकर बॉडी नहीं बनती, चुतिया बनता है चुतिया आज मैं बताओंगा तुझे इंडियन जीम के फंडे सुनकर फूर जाएंगे तेरे आंडे तुझे पता है, 90% लोग जीम की जहरातियों का पोस्टर देखकर जीम लगाते ये पोस्टर देखकर सड़े सड़े लोगा बाबुराव खड़ा हो जाए आईसा लगता है जैसे आंदर खुपसुरत हसीनाई डंबेल्स पकड़ कर इंतजार कर रही है तेरा और जैसे ही तुझे जीम के अंदर एंट्री मारेगा तेरा खड़ा बाबुराव दो सेकेंड में आत्मात्य कर देगा क्योंकि वहाँ हसीनाओ की जगा सिर्फ नंगे बालो वाले भालू मिलेंगे तुझे आईसा लगता है जैसे अंदर जाते ही तेरे साथ गैंग बैंग होने वाले है तुझे पूरी जीम में कही भी लड़की दिखाई नहीं देंगी लेकिन जीम के काउंटर पे हमेशा एक होट लड़की रखते है बेंचोत आदमी कितना भी गरिब क्यों न हो आईसा तराशा हुआ हुआ हुसन देखकर साल बर की मेंबर्शिप तो ले ही लेगा हेलो सर मैं आपकी क्या सहायता कर सकती हो जी मुझे जिम लगा नहीं है ओके सर और क्या आप हमारी पूरी साल लेना चाहेंगे क्या मेंबर्शिप नई नई सिर्फ एक मैने का बताओ सर मैं आपको रोज दूँगे क्या पर्सनल ट्रेनिंग बता कितना पैसा चाहिए तुझे पूरी साल की मेंबर्श बिलूँगा मैं आज सिर्फ 15,000 बेचारे के पूरे मैने की पगार हड़ अप लेंगे ये भोसडी जिम वाले जिम का सबसे बेरेहम और खतरनक प्रानी होता है ये ट्रेनर ये भोसड बिल्ला भूल ही जाता है कि जिम की ट्रेनिंग दे रहा है या कमांडो की पहले ही दिन बोलेगा अच्छा सो पुशप्स मारो सला या एक पुशप्स मारो तो गान फटके आख में आजाए सो मारूंगा तो गान से ज्वाला मुखी बाहर निकलेगा तुझे पता है ये सेलफी खिछने का कीड़ा सिर्फ लडकियों में नहीं लडकों में भी होता है दो मिनिट जिम करेंगे दो बार सेलफी खिछेंगे फिर दो मिनिट जिम करेंगे फिर दो बार सेलफी खिछेंगे वो भी चुप-चप कोने में जाकर नहीं खिचेंगे मेरे आइने के सामने आकर खिचेंगे फिर वो फोटो फेस्बुक पर अपलोड करेंगे यो, सिक्स पैक्स आप्स कमिंग सुन अबे, आप्स नहीं, बच्चा निकलेगा उस फैमिली पैक्स है कुछ बंदे जिम में आते ही समात सुधारक बन जाते खुद का वरकाउट गया भाड में बिना वज़ा की सोशल सर्विस चालू कर देते जिम में ठीक से दस दिन भी नहीं हुए जिम लगाए और पास-पास मिनिट में आएंगे बाई देख तू ये गलत कर रहा है तू आइसा मत कर आइसा कर क्यों बै गुमनाम चुसे हुए आम निकल ले यहां से वरना कर दूंगा तेरे टटे जाम जिम में सबसे ज़्यादा गुस्सा मुझे इन चूतियों पर आता है ये हरामकोर वर्काउट होने के बाद एक दंबेल रखेंगे कश्मिर को और दूसरा रखेंगे कर्ण्या कुमारी को जैसे हम 10 किलो का दंबेल उठाने जाए एक आता है 10 किलो का और दूसरा आता है 15 किलो का मैं ये सोचने लगा साला लगता है हिलाने के वज़े से एक हाथ में पावर कम हो चुकी है शायद फिर बाद में पता चलता है कि बेंचोड एक डंबेल 15 किलो का है ये वही लड़के होते हैं जो मैट्स में 10 वी में 10 बार फेलो हो चुके होते इनको 10 और 15 का डिफरेंस पता नहीं चलता फिर जब ये सब बक्चोदी तू एक मैना जहलने के बाद खुद को आईने में देखेगा ऐसा लगेगा तू बनने आया था जौन सिना इन्होंने बना दिया कमसिन मिना इतना खतम शरीर देखकर तू निराश हो जाएगा और तू वो जिम छोड़ देगा जिसके लिए तूने साल भरके 15,000 रुपे दिये थे इसलिए मैं जिम नहीं लगा था लगता है भाई आपका भी चूटिया काता है इन जिम वालोंने अच्छा तो इस वीडियो के साथ हमारे चैनल पर 10 मिलियन व्यूज कम्प्लिट हो चुके है और शायद इस वीडियो के बाद एक लग सस्काइबर्स भी हो जाए इतने कम समय में इतना सारा प्यार देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद और आगे भी ऐसी हमारी बक्चोदी सेते रहिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ गई है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल को सास्काइब कर दीजिए और चलो निकलो झाल